जय श्री श्याम सभी को सभी को राधे राधे। कैसे हैं आप सब? मैं अच्छी हूँ, आप लोग बताइए। और जैसा कि मैं एकादशी की कथा लेके आती हूँ तो आज भी एकादशी की कथा लेके आई हूँ। और एक आज जो एकादशी है उसका नाम विजय एकादशी है और हम इसकी कथा सुनेंगे। और जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, सब व्रतों में एकादशी सबसे महत्वपूर्ण होती है और हमेशा फलदायी होती है। जो हम चाहते हैं मन से हमें वो सब कुछ मिल जाता है। तो चलिए कथा अनुसार हम लोग एकादशी के व्रत की तरफ बढ़ते हैं। तो एक बार महाराज युधिष्ठिर श्री कृष्ण से पूछते हैं कि ये जो फागुन मास के कृष्ण पक्ष की में जो एकादशी आती है उसका क्या नाम है, अर्थात वो एकादशी करने से हमें क्या मिलता है। तो श्री कृष्ण बोलते हैं, युधिष्ठिर, जो फागुन मास के कृष्ण पक्ष में जो एकादशी आती है उसका नाम विजय एकादशी है। अर्थात ये एकादशी करने से हमें विजय प्राप्त होती है, हमें हम हम अपनी जो भी हमारी इच्छा होती है हम उसमें विजय प्राप्त करते हैं। तो कथा कुछ इस प्रकार है कि एक बार नारद जी जगत पिता ब्रह्मा जी से पूछते हैं कि फागुन मास में जो कृष्ण पक्ष की एकादशी आती है, विजय एकादशी, इसकी क्या विधि है, अर्थात हमें हमें कैसे करना चाहिए। तो इस पे ब्रह्मा जी कहते हैं कि इसके बारे में मैंने पहले कभी भी किसी को कुछ भी नहीं बताया, ना विधि ना कुछ भी, सो मैं तुम्हें बताता हूँ, सो तुम इसे ध्यानपूर्वक सुनो। तो त्रेता युग में जब मर्यादा पूर्वक हमारे रामचंद्र जी जब उन्हें चौदह वास का वनवास हुआ तो वो लक्ष्मण जी और सीता जी के साथ पंचवटी में रहने लगे। तो दुष्ट रावण सीता जी को ले गया, अर्थात उनकी खोज में राम जी और लक्ष्मण जी वन को निकले। तो वहाँ उस समय मरणासन जटायु ने सारा सारी कहानी सुनाई, अर्थात वो स्वर्ग को चले गए। तो तो ये जब वो आगे बढ़े राम जी और लक्ष्मण जी, तो उन्हें सुग्रीव जी मिले, अर्थात सुग्रीव से मित्रता हुई और बाल, बाली बाली का उन्होंने वध किया। तो हनुमान जी लंका की तरफ लंका की तरफ जब गए तो सीता उन्हें सीता जी उन्हें मिली, अर्थात राम जी और सुग्रीव की मृत्युता के बारे में हनुमान जी ने सीता माँ को बताया। तो जब हनुमान जी वहाँ से लौटे तो उन्होंने सारी बात राम जी को बताई। फिर राम जी लक्ष्मण जी के साथ अर्थात सुग्रीव के साथ सब वहाँ गए समुद्र के पास, क्योंकि दुष्ट रावण को मारने मारने के लिए हमें समुद्र तो पार करना होगा। तो वहाँ जाके क्या हुआ कि इतना अगाध मगरमच्छ और इतना बड़ा समुद्र देख के राम जी ने कहा लक्ष्मण से, हे लक्ष्मण, हम इतना बड़ा समुद्र कैसे पार कर पाएंगे।
तो लक्ष्मण जी ने कहा कि आप तो स्वयं आदि पुरुष पुरुषोत्तम हैं, अर्थात यहाँ से कुछ मिल एक ऋषि रहते हैं जिनका नाम है बकदालभ, अर्थात वो श्रेष्ठ ऋषि हैं। हम लोग उनके पास चलते हैं, वो अवश्य ही कोई उपाय बताएँगे। तो कथन अनुसार राम जी और लक्ष्मण जी मुनि के आश्रम में गए और जैसा कि राम जी तो एक पुरुष के रूप में है, मुनि तो पहचान गए थे कि ये तो स्वयं भगवान है, लेकिन उन्होंने उसी रूप में कहा कि आप अर्थात यहाँ क्यों आए हैं और आपकी क्या इच्छा है। तो राम जी ने कहा कि मैं दुष्ट राक्षसों को मारना चाहता हूँ, अर्थात इस समुद्र को पार करना चाहता हूँ, तो मुझे कोई उपाय बताइए जिससे मैं ये समुद्र को पार कर पाऊँ। तो इस प्रकार मुनि ने कहा कि ये फागुन मास में कृष्ण पक्ष में आपके विजय एकादशी आती है, अर्थात आप इस एकादशी का व्रत सब लोग करें, विधि पूर्वक करें, तो ये जरूर फलदायी होगी, अर्थात आप दुष्ट राक्षस को मारने में कामयाब होंगे। तो राम जी, लक्ष्मण जी, सुग्रीव जी, अर्थात सभी वानर सेना ने उस व्रत को किया, विजय एकादशी को किया, अर्थात वो हम सब जानते हैं कि वो सब विजय प्राप्त विजय प्राप्त हुए। तो इस प्रकार हमें हर कहानी से यही संदेश मिलता है कि हमें, हम कुछ भी करें, मन से करें, सच्चे मन से करें, तो वो स्व, वो उसका फल जरूर ही हमें मिलता है। सच्चे मन से, सच्ची भक्ति के साथ, अच्छे कामना के साथ हम कुछ भी करें तो हमें वो चीज़ ज़रूर प्राप्त होती है, लेकिन प्रभु के शरण में, प्रभु के भक्ति में, प्रभु के भजन में। तो इस प्रकार ये कहानी कुछ इस प्रकार थी और आप लोग ये कहानी सुनते रहिए, मुझे अच्छा लगेगा। और चलिए दो पंक्ति हम लोग श्री कृष्ण गोविंद हरि मुरारी गाते हैं और इस तरह मैं वीडियो को समाप्त करूंगी, तो आप भी हमारे मेरे साथ गाइए। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। हे नाथ नारायण वासुदेवा, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। इसी तरह कृष्ण का भजन कीजिए, कृष्ण में अपना मन लगाइए और हरे कृष्ण मंत्र मन ही मन में जप जाप करना ना भूलें। सो अपना ख्याल रखिए। इसी तरह मैं कहानी आपको कथा सुनाती रहूँगी और इसी तरह कृष्ण की कुछ कुछ बातें लीला आपको सुनाती रहूँगी। जय श्री श्याम, jaishreeradhe।